अगे देन दी कहोर वड़ी खबर वाल वाद लेनिया अर्विन केजरी वालाज तो पंजाब दौरे ते पहुंचे जिते उना किसाना दे हमाईती बनंदी कोशिश कर दिया उना देया मुश्क्ला नो सुनिया ते नाली पंजाब सरकार दिया नकाम या नो गिनवाया उना संग पहिंदे मदे नजर ही केजरी वाल पंजाब दौरे दिने इस मौके आप दी सरकार बननती मौफ़ा राशी वाद देन ते किसाना देवलो खुदकुशिया ना करनवरगा परोसा जनता नो दिन दे नजर आए केजरी वाल जब फसल बरबाद हो जाती है तो किसान कहीं का नहीं बचता ऐसे में सरकार की जिम्मेदारी बनती है कि वो उन किसानों को जिन के उपर अगर फसल बरबाद हो जाती है जिन किसानों की उनको कुछ ना कुछ मौफ़ा दे दिल्ली के अंदर जैसे हम लोगों ने पिछले साल अप्रेल के महीने में फसले बरबाद हो गई थी कई किसान आये में खुद कई गाउं में गया और उसका हमने मौाइना कराया तो हमने 50,000 रुपे पर हेक्टेर के हिसाब से हमने मौाफ़ा दिया था हमने एक भी किसान को आत्मत्या करने नी दि दिल्ली के अंदर अब इसी तरह से अपने को पंजाब के अंदर व्यवस्था बनानी पड़ेगी कि जो लाज स्केल पे इतनी आत्मत्याएं हो रही है किसानों की करजे की वज़े से अपने को कुछ ना कुछ विवस्था बनानी पड़ेगी कि एक भी किसान को अपने को पंजाब में आत्मत्यानी करने देना उसके पूरा बनाएंगे एक तो लोन बहुत बड़ी समस्या नजल आ रही है इसको कैसे किया जाएगा इसके बारे में सोचेंगे सब लोग बैठके और दूसरा ये तो सरकार की जिम्मेदारी बनती है कि अगर फसले बरबाद होती है तो सरकार इतना मुहाफ़जा उसको दे कि वो अपना लोन वापस कर सके अपना घर चला सके जैसे अभी दिल्ली में जब हुआ तो मैंने किसानों से पूछा मैंने का आपको कितने पैसे चाहिए है क्योंकि कि फसल बरबाद हो गई अब आपको कुछ अगली फसल तक तो अपना घर चलाना है होती है तो पोचित मौावजा सब को दिया जाएगा